दी गई आकृति एक parallelogram है PQRS, U जो है मिड पॉइंट है किसका, क्यू और आर का। PQ 4 सेंटीमीटर दिया गया है, PT की वैल्यू पूछी गई, यानी कि यहाँ से यहाँ तक की लेंथ पूछी गई है। तो एक बार हम क्या करते हैं भाई, देखते हैं, फिगर को बड़ा कर लेते हैं ताकि आपको समझने में आसानी हो। तरीके, ठीक है, ये देखिए parallelogram क्या होता है, एक आयत का ही डिजाइन फॉर्म होता है। यानी कहने का मतलब एक रेक्टेंगल जैसे होता है ना, ये रेक्टेंगल, रेक्टेंगल में क्या होता है, आमने सामने की भुजाएं पैरेलल होती है और बराबर होती है। उसी तरीके से parallelogram में भी आमने सामने की भुजाएं पैरेलल होती है एक दूसरे के और बराबर भी होती हैं। क्या होती है, बराबर भी होती है। तो कहने का मतलब ये हुआ भाई कि अगर हमें दे रखा है क्या, पी क्यू, पी और क्यू हमें दे रखा है, ये 4 सेंटीमीटर दे रखा है, तो ये भी 4 होना चाहिए, क्योंकि प्रॉपर्टी हमारी यही कहती है parallelogram के भी। ये 4 है तो ये 4 होना चाहिए। और ये क्या है, मिड पॉइंट है, ये मिड पॉइंट है, यानी कि ये लेंथ और ये लेंथ आपस में इक्वल होगी, ठीक है। ये लेंथ ये लेंथ आपस में इक्वल होगी, पूरी आर क्यू जो है और पी एस ये भी आपस में इक्वल होंगे। अब यहाँ से देखो, समझो बात समझने वाली क्या है कि जब ये यहाँ पर जो कट मार्क आ रहा है ना, इस तरीके से कट मार्क, कट मार्क में क्या होता है, ये भुजा ये भुजा आपस में इक्वल, सॉरी ये एंगल ये एंगल आपस में इक्वल होता है और ये एंगल आप, और ये एंगल आपस में इक्वल होते हैं। यानी कहने का मतलब हुआ है कि ये एंगल और ये एंगल आपस में इक्वल होंगे, ठीक है। इतना तक बात आपको समझ में आ रही होगी कि ये जो सामने वाले एंगल है और ये एंगल आपस में इक्वल होंगे। अब देखो एक यहाँ से जेड के भी फॉर्म बन रही है, अगर ऐसे देखोगे ऐसे देखोगे ऐसे देखोगे तो एक जेड का भी फॉर्म दे, दिखाई आपको दे रहा होगा। फिलहाल मैं इसको हाईलाइट करने की कोशिश करता हूँ। देखो अगर मैं यहाँ से खींचूँ लाइन इस तरीके से, इस तरीके से और इस तरीके से, तो ये जेड बन रहा है। तो जेड में क्या होता है, अगर यहाँ से कुछ भी जेड बने तो ये एंगल और ये एंगल आपस में इक्वल होते हैं। आपने पढ़ा होगा कि ये, ये एंगल और ये एंगल आपस में इक्वल होते हैं, यानी कि हम कहें कि भाई ये जो एंगल है और ये एंगल है आपस में इक्वल होंगे। यानी किसी भी त्रिभुज के दो एंगल बराबर हैं तो तीसरा एंगल भी अपने आप ही बराबर हो ही जाता है, यानी कि ये एंगल और ये एंगल भी आपस में इक्वल होंगे। अब यहाँ से देखो भाई, बात को समझो कि क्या कहा जा रहा है कि भाई ये साइड और ये साइड भी आपस में इक्वल है, है कि नहीं। ये साइड और ये साइड भी आपस में इक्वल है, ये क्योंकि इसका ये मिड पॉइंट है और तीनों एंगल बराबर है। तीनों एंगल बराबर का मतलब ये हुआ कि एक इक्विलेटरल ट्रायंगल का फॉर्म यहाँ से दिखाई देगा। भाई इसका भी तीनों एंगल बराबर है, इसका भी तीनों एंगल बराबर है, यानी कि एक साइड अगर इसकी बराबर है तो इसकी भी भुजाएं बराबर होंगी। यानी कहने का मतलब ये हुआ कि ये साइड और ये साइड भी आपस में इक्वल होंगे, ठीक है, और ये साइड और ये साइड भी आपस में इक्वल होंगे। यानी कि अगर ये 4 सेंटीमीटर है तो ये साइड भी कितनी होनी चाहिए, 4 सेंटीमीटर होनी चाहिए। ये साइड भी कितनी होनी चाहिए, 4 सेंटीमीटर होनी चाहिए। तो पूरा PT का लेंथ कितनी हो जाएगी, 4 और 4 8 सेंटीमीटर। यही हमसे पूछा गया था। सो ऑप्शन नंबर 4 जो है इस क्वेश्चन का आंसर हो जाता है। अगर यहाँ पर यह पूछता भाई कि मान के चलो कि अगर आपसे पूछता है कि भाई parallelogram का ये पूरा parallelogram का एरिया आपको दिया रहा है, ठीक है, एरिया आपको दे रखा है मान चलो सिक्सटीन सेंटीमीटर, और आपसे पूछता है कि इसका एरिया बताओ या फिर इसका एरिया बताओ, तो इस केस में क्या करते, कुछ नहीं करना होता आपको, क्या करता है आप यहाँ से एक लाइन ड्रॉ करते हैं इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से लाइन ड्रॉ करते हैं। जब आप इस तरीके से लाइन ड्रॉ करते हैं तो parallelogram क्या होता है, ये दो इक्वल पार्ट में डिवाइड हो जाता है। अगर ये 16 सेंटीमीटर इसका एरिया है, पूरे का पूरे 16 सेंटीमीटर एरिया है यहाँ से लेकर यहाँ तक, तो ये 8 हो जाता है और ये भी 8 हो जाता है, ठीक है। अब ये 8 हो जाता तो आपने अभी मैंने आपको बताया कि ये इसका मिड पॉइंट है, ये जब इसका इस दोनों लाइन का मिड पॉइंट है तो ये लाइन क्या होगी, दो इक्वल पार्ट में डिवाइड करेगी, यानी कि ये ट्रायंगल और ये ट्रायंगल आपस में सिमिलर होंगे। ये पूरा ट्रायंगल का 8 सेंटीमीटर है तो ये 4 हो जाएगा, ये भी 4 हो जाएगा। यानी अगर parallelogram का एरिया आपसे दिया रहे और आपसे पूछता है कि भाई ये ट्रायंगल का एरिया बताओ, तो ये इसका कितना होता है, 1/4 होता है। कितना होता है, 1/4 होता है। तो ये छोटी छोटी बातें आपको समझ में आनी चाहिए। फिलहाल हमसे क्या पूछा था, पीटी की लेंथ पूछी थी, तो वो हमने आपको निकाल कर बता दी। मुझे उम्मीद है क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा।